हेलो दोस्तों, दोस्तों हमारी ऐप Vishnu Economics School के स्टोर में इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड ढाई सौ से अधिक कोर्स हैं। तो दोस्तों अगर आप यूजी में हो या पीजी में हो या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या आपके पास UGC-NET है या आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो या किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो जहां पर इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट है, तो आपके लिए हमारे पास कोर्स है। तो दोस्तों हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Vishnu Economics School.
Hello everyone, welcome to Vishnu Economics School. So in this video we are going to discuss essentials of a valid consideration. इससे पहले वाले वीडियोस में हम डेफिनेशन ऑफ consideration और first essential of a valid consideration discuss कर चुके हैं। अब इस वीडियो में हम second essential of a valid consideration discuss करेंगे। तो इस पर्टिकुलर चैप्टर पर नाइन टू टेन वीडियोस आएंगे और उनमें से कुछ वीडियोस प्राइवेट वीडियोस होंगे जो आपको Vishnu Economics School ऐप पर मिल जाएंगे। और अगर आप हमारे कोर्सेज के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप ऊपर दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So let's get started with essentials of a valid consideration. तो अब second essential of a valid consideration है consideration must move from the promisee और एनी अदर person. मतलब जो भी consideration है, हमने डिस्कस किया था कि consideration का मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न। तो वो जो रिटर्न है वो या तो Promisee की साइड से आ सकता है और या फिर वो किसी अदर person की साइड से भी आ सकता है जो थर्ड पार्टी होगी consideration के लिए। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के सेक्शन 2 सबसेक्शन डी में ऐसा लिखा हुआ है कि consideration need not to move from the promisee alone but may proceed from a third person. मतलब जो भी consideration है वो third person से भी मूव हो सकती है, मतलब कोई थर्ड पार्टी जो है वो भी उस consideration को पे कर सकती है Promisee के behalf पर। अब इसको हम एक एग्जाम्पल से कैसे समझ सकते हैं? मान लेते हैं आपने कॉलेज की फ़ीस भरी, आप कॉलेज में पढ़ने जाते हैं, आपको उसके लिए फ़ी पे करनी पड़ती है और इसमें पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन हुए? आप और कॉलेज। तो अब इस कॉन्ट्रैक्ट का कि कॉलेज आपको फ़ी पे करने के बदले में आपको पढ़ाएगा, तो अब क्योंकि आप स्टूडेंट हैं तो वो जो फ़ी का अमाउंट है वो कौन पे करेगा? आपके पेरेंट्स वो अमाउंट पे करेंगे। तो इस केस में क्या हुआ कि consideration जो है वो थर्ड पार्टी से परफॉर्म हुई, मतलब आपके पेरेंट्स ने वो फीस पे करी, तो इसीलिए उस consideration की जो थर्ड पार्टी है वो आपके पेरेंट्स हो गए और उस consideration का जो पढ़ने जा रहे हैं वो है आप। वो जो consideration आपको कुछ बदले में मिल रहा है उसे कौन रिसीव कर रहा है? उसे आप रिसीव कर रहे हैं। आपके पेरेंट्स जो है आपके behalf पर कॉलेज में पढ़ने नहीं जा रहे हैं जस्ट because उन्होंने फ़ी पे करी है। आपके पेरेंट्स ने वहाँ पर फीस पे करी आपके behalf पर, तो वो third party to the consideration हो गए, लेकिन पार्टीज टू द कॉन्ट्रैक्ट वो फिर भी हुए। अब वो कैसे? Even a stranger to a consideration can sue on a contract provided he is party to the contract. अब अगर ऐसा होता है कि कॉलेज आपको एंट्री करने से रोकता है या आपको मना कर देता है पढ़ाने से, तो उस केस में आपके जो पेरेंट्स हैं वो भी कॉलेज को सू कर सकते हैं, मतलब उन पर केस कर सकते हैं कॉलेज पर आपको ना पढ़ाने के लिए, क्योंकि वो स्ट्रेंजर टू द consideration है, मतलब वो आपके behalf पर जाके कॉलेज में पढ़ नहीं रहे हैं, लेकिन वो उस कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट हैं जो आपके और आपके कॉलेज के बीच में हुआ है, क्योंकि उन्होंने consideration पे किया है आपके behalf पर, इसीलिए वो पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट हुए, लेकिन स्ट्रेंजर टू consideration हो गए। तो इसीलिए stranger to a consideration can sue on a contract provided he is party to the contract, मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट में इन्वॉल्व होनी चाहिए, बस वो consideration के लिए स्ट्रेंजर है, मतलब वो बेनिफिट रिसीव नहीं कर रही है डायरेक्टली। तो इसी को हम Doctrine of Constructive Consideration बोलते हैं कि जो स्ट्रेंजर है to a consideration can sue on a contract provided he is party to the contract. तो हम इसको Doctrine of Constructive Consideration भी बोलते हैं। अब इस पॉइंट को एक्सप्लेन करता हुआ एक लैंडमार्क केस है, मतलब इंपॉर्टेंट केस लॉ है जो हमें पढ़ना है यहाँ पर, वो है चिन्नैया वर्सेस रमैया। तो अब हम इस केस को डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो इस केस में क्या होता है कि एक old lady होती है और वो अपनी प्रॉपर्टी जो है वो अपनी डॉटर को गिफ्ट कर देती हैं। तो इस केस में एक old lady होती हैं जो अपनी जो प्रॉपर्टी है वो अपनी डॉटर को गिफ्ट कर देती हैं, लेकिन इसमें एक कंडीशन होती है। अब वो कंडीशन क्या होती है कि वो जो उनकी डॉटर है वो एनुइटी पे करेंगी उस गिफ्ट के बदले अपने मैटरनल अंकल को, मतलब जो old lady हैं उनके ब्रदर को और अपने मैटरनल अंकल को वो एनुइटी की देंगी ईयरली, मतलब एनुइटी वो एक लमसम अमाउंट है जो ईयरली मिलता है। तो इस कंडीशन पर कि वो एनुइटी पे करेंगी, इस पर वो एक गिफ्ट डीड करती हैं जिसमें वो अपनी प्रॉपर्टी जो है वो अपनी डॉटर को दे देती हैं। तो जिस दिन ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिस दिन ये गिफ्ट डीड बनती है, उसी दिन जो उनकी डॉटर है वो ये बोल देती हैं कि वो एनुइटी जो है वो अपने मैटरनल अंकल को दे देंगी। लेकिन फिर बाद में क्या होता है कि वो जो एनुइटी है वो अपने अंकल को पे नहीं करती, और फिर जो उनके अंकल हैं, जो मैटरनल अंकल हैं, वो उनकी डॉटर पर केस फाइल कर देते हैं कि उन्होंने जो एनुइटी बोली थी उस old lady ने, वो उनको पे नहीं करी गई। तो वो जो डॉटर होती हैं वो कोर्ट में ये रीज़न देती हैं कि क्यों उन्होंने एनुइटी जो है वो पे नहीं करी। वो ये रीज़न होता है कि वो बोलती हैं कि मैटरनल अंकल ने, मतलब उनके मामा ने, उनको जो है वो कोई भी consideration पे नहीं किया जिसके बदले में वो उन्हें एनुइटी पे करें। तो इस केस में जो कोर्ट है वो ये बोलता है कि जो उनके मैटरनल अंकल हैं वो एक्चुअली जो हैं वो consideration के लिए स्ट्रेंजर हुए, लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट के लिए स्ट्रेंजर नहीं है, वो पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट हैं। उन्हीं को लेकर जो है वो उन, उस ओल्ड लेडी ने, मतलब उनकी मदर ने ये गिफ्ट डीड जो है वो उनके, उनको दी थी कि वो उनको ईयरली जो है वो एनुइटी पे करेंगी। तो इस केस में जो consideration है वो किसी थर्ड पार्टी के थ्रू मूव हुई है, लेकिन जो पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट है वो सू कर सकती है उनकी डॉटर को for non payment of annuity, मतलब उस कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच करने के लिए जो पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट है वो सू कर सकती है। तो यहाँ पर जो मैटरनल अंकल हैं वो यहाँ पर हुए stranger to consideration but party to contract. अब वो स्ट्रेंजर टू consideration ऐसे हुए कि जो वो जो consideration हुई वो हुई वो प्रॉपर्टी, वो गिफ्ट डीड जो हुई थी वो consideration हुआ, लेकिन अब उस कॉन्ट्रैक्ट की जो कंडीशन थी वो यही थी कि इस गिफ्ट डीड के बदले में जो उनकी डॉटर हैं वो एनुइटी पे करेंगी, जो उन्होंने नहीं किया, मतलब उन्होंने वो पार्ट जो है अपनी ऑब्लिगेशन परफॉर्म नहीं करी। तो ये केस लॉ हमको यही बताता है कि even a stranger to a consideration can sue on a contract provided he is party to the contract. अब यहाँ पे मैटरनल अंकल जो हैं वो consideration के लिए स्ट्रेंजर हुए, लेकिन पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट माने जाएंगे, क्योंकि उस ऑफर की कंडीशन में यही था कि वो जो एनुइटी है वो उन ओल्ड लेडी के ब्रदर को मिलेगी उस गिफ्ट डीड के बदले में। तो अब इसी पॉइंट पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि a stranger to the contract can't sue, मतलब जो भी स्ट्रेंजर टू द कॉन्ट्रैक्ट है कोई भी केस नहीं कर सकता किसी भी नॉन परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के लिए। उसको कोई भी केस करने के लिए पहले पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट होना कंपलसरी है। तो a person may be a stranger to the consideration but he should not be a stranger to the contract because privity of contract is essential for enforcing any of the rights arising out of the contract. तो इसका मतलब यही है जो हमने ऊपर देखा कि person may be a stranger to the consideration, मतलब वो स्ट्रेंजर हो सकता है consideration के लिए, जो यहाँ पे वो मैटरनल अंकल थे, लेकिन वो स्ट्रेंजर टू द कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता। अब इसका रीज़न क्या है? Because of privity of contract. मतलब इसका मतलब यही है कि किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में नॉन परफॉर्मेंस के लिए अगर कोई भी पार्टी कोई कोर्ट केस करना चाहती है अपने राइट्स को रिसीव करने के लिए, तो उसमें प्राइवेटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का होना ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है, ताकि वो जो राइट्स हैं उसके उनको क्लेम कर पाए। तो उस केस में इसीलिए जो person है वो स्ट्रेंजर हो सकता है consideration के लिए, लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट के लिए स्ट्रेंजर नहीं हो सकता, तभी वो सू कर पाएगा, मतलब कोई कोर्ट केस कर पाएगा।
तो ये जो लैंडमार्क केस है इसमें भी ऐसा ही हुआ, कोर्ट ने यही बोला कि जो मैटरनल अंकल हैं वो स्ट्रेंजर टू consideration है बट स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, इसीलिए वो कोर्ट केस कर सकते थे। तो यही fundamental principle of law of contracts है कि a stranger to the contract can not sue, only a person who is party to the contract can sue. अब इस केस में मैटरनल अंकल जो हैं वो पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट थे, क्योंकि उस कॉन्ट्रैक्ट की कंडीशन में उनका भी रोल था कि वो जो एनुइटी है वो उन्हीं को पे की जानी थी। तो यही केस लॉ है जिससे ये पूरा जो हमारा पॉइंट है वो क्लियर होता है। इसीलिए ये जो केस लॉ है वो आपको याद रहना चाहिए जब भी आप consideration का नाम सुने या फिर आप एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन देखें तो वहाँ पे आपको ये जो केस लॉ है ये ठीक से याद होना चाहिए। और आप अगर वहाँ पे consideration से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो वहाँ पर आप इस केस लॉ को इम्पॉर्टेंटली मेंशन कर कर आएंगे। तो अब ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हमने डिस्कस किया कि a stranger to a contract can't sue, अब इस पॉइंट के एक्सेप्शंस भी हैं जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। So that's it for this video, thank you.